हेलो फेंस मैं हो जामान राज़त को स्वागे देग जाम पेक्षालेंग में आज हम लोग जो है सीजेल एन सीजेल में पूछे गए ऐसे टेन बहुती इंपॉर्टेन रिजनिंग के कोश्चिन करने वाले हैं और उसको हम बहुती आसानी से भी सॉल्ट भी करेंगे और ये सार को पूरा ध्यान से देखिए और कॉंसेप्ट को समझिए तो चलिए अब क्लास को शुरू करते हैं पहरा जो कोशिन है हमारा ये बहुरती इंपॉर्टेन है और एल्फबेट से जुरी हर एक्जाम में जो है कोशिन जरूर आपको देखने को मिलता है तो आप लोग एक काम क देखिए और हमको यहां पर कोशिन वर दिया गया है यहां पर क्या होगा यहां को फॉइंट करना होगा यहां पर देखिए जो स्रीश चल रहा है यह किस तरह से चल रहा है पहले यह फॉइंट कीजिए यह के बाद देखिए यहां पर यह भी आ रहा है यानि एसे एक प्लस करके B आ रहा है ठीक C से यहां पर देखिए एक प्लक करने से यहां पर D आ रहा है C के बाद हमारा D आता है और E के देखिए E वे भी वो सेम पैटन चल रहा है यानि कि यहां पर जो पैटन चल रहा है यहां पर यहां पर क्या होना चाहिए पहले H, G के बाद हमारा क्या आता है G के बाद हमारा आता है H, I के बाद क्या आता है हमारा J, NK के बाद क्या आता है L तो कितना आसान है और आप देखिएगा PPCR के question उठा के देख लिजेगा कि जो है सारे reasoning के जितने भी question आते हैं सारे ऐसे ही अगर हीब हीब एन बी इन दोनों में कुछ एक relation है तो जो है इरी ये जो है इसके साथ किसका relation होगा इन जो option दिया गया है पियोगन sparrow, parrot, eagle इन में से जो है किस से related करेगा ये जो बी होते है हमारा मदुमक्षिया जो होते है इनके जो हमारा जहाँ पर वो लोग रहते हैं इनका जो shelter होता है उचे कहा जाता है because shelter को हमारा कहा जाता है एक classification से यहाँ से question जो है बहुत ही घुमादार आते हैं कि यहाँ पर जो है आपका जितना भी knowledge है उतना आप यहाँ पर लगा सकते हैं तो यह जो है इरिक जो है एक type का nest होता है एक बहुती बड़ा largest nest होता है और यह जो nest होता है यह eagle का nest होता है तो eagle जो related करेगा वो इरिक से related करेगा यह question जो है हमारा साइद मैंने cgl 15 या 16 में यह आया था वहाँ से मैंने यह question ले आया यह बहुत ही important मन चाता है आपके आने वाले आगे अगर exam बने तो वह सारे exam में और खास करके आपके state level के exam में बहुत ही important जरूर बनेगा यह तो इसे आप याद रखिएगा चले आगे बढ़ते हैं अगला question है हमारा अगर a3 a question number है अगर 5 is to 27 है तो 9 is to कितना होगा तो 5 से पहले देखिए 27 कैसे आ रहा है 5 से जो है 27 कैसे आ रहा है 5 के अगर हम square करें यहां पर यह देखिए यहां पर सिर्फ जो जितने भी स्रीज का question आता है स्रिफ स्रीज का question यह स्रिफ आपको find करना होगा को यह स्रीज जो चल रहा है एक इस pattern में चल रहा है अगर आपको pattern पता चल गया तो आप चाहिए जितना Uhord आप यहां फी घुमाना होगा series दया है सारे आपकर जाओगे यहां पर यहां पर घूकर 25 का हम स्कौर करें और कितना आएगा तो तो हमको कुछ और सोचना पड़ता तो यह इस पैटन में एक उस्षी नहीं चलता तो हमको कुछ और फाइंड करना होता लेकिन यहां पर 83 अफ्षन में है तो यहां से जो है यह वाला अफ्षन सही बन जाएगा चले आगे बढ़ते हैं कभी कभी होता क्या है दो तरह से अगर करें देखा जा रहा कि दोणों पैटन फॉलो कर रहा है और दोणों ऑफ्षन में दिया गया है तब यह continuum हो जाता है वहां प्र यह ग्जामिनर पर होती complexity प्क करेगा तब बहुत ही है लेकिन यहां पर हमने देखा है कि अगर 5 के स्क्वाइर करके तो 27 आ रहा है नाइन के स्क्वाइर करके अगर तो 83 आ रहा है और 83 हमारा option में भी है तो यहां से यह वाला ही सही होगा और बाकी किसी भी option के साथ यह match नहीं करें हो चले आगे बढ़ते हैं कि निश्ट कुर्षिन है हमारा एक जो है missing series का question है एंड बहुत ही important है missing series के आप जितने पैक्ट पिस करोगे उतना आपके लिए वैतर है तो यह देखिए series कैसे चल लाए find करते हैं 24 है 35 है 20 है 31 है 16 है 27 कैसे चल लाए इन दोनों का अगर हम माइनस ले तो आ रहा है कितना 11 अगर इन दोनों का ले तो आ रहा है हमारा 11 तो अब इन दोनों काना चाहिए हमारा 15 और इन दोनों काना चाहिए हमारा 11 ये एक स्रीष चल रहा है हमने ये नेगटिव करके देखा तो ये चल रहा है मैंने यहाँ पर देख रहा हूँ कि और एक भी स्रीष चल रहा है यहाँ पर देखे 24 से ये एक जो है एक घर को दूसरे घर में जब जा रहा है तब यहां पर 4 माइनस हो रहा है यहां पर भी 4 माइनस हो रहा है तो यहां पर भी 4 माइनस ही होगा इधर से अगर करे तो भी सही रहेगा उधर से अगर करे ओभी सही रहेगा यहां पर तो यहां पर 4 माइनस करे तो यह कितना हैगा यह 12 होना च चेहे यहाँ पर चार माइनस करें तो यहां दोनों में यहाँ से 27 तो यहां से तो से 27 js.. 12 होगा, दूसरे वाले में हमारा 23 होगा, तो यहां से हमारा D1 आफ्रन से बन जाता है, चले आगे बढ़ते हैं, next question है, 5 star में दिया गया है, star देके equals दिया गया है, 35, 8 star देके दिया गया है, 28, 8 star 4 देके दिया गया है, 28, and 6 star 8 को हमको find करना होगा, इसका value जो है, हमारा कितना होगा, यह हमको find करना होगा, दीखिए, यह कैसे चल ला है, बहुत important यह शे question हमेशा बंच चाहे, अब series को सिर्फ जान लीजिए, एकदम exactly तो यह नहीं आगे, यहां पे सिर्फ digit को change कर देगा, और ऐसे ही आएगा, तो अगर 5 से 6 कर multiply करें, तो यह 30 आ रहा है, 30 से अगर पहले वाले को जोड़ दे, तो यह आ रहा है 35, दूसरे में अगर सेम ऐसे ही करें, तो यह नहीं चल ला है, यह वाला series नहीं चल रहा है, कुछ और सोचते हैं, अगर हम, जो है 6 को अगर हम divide कर दे 3 से, तो और राए 2, 2 से अगर हम, 5 को अगर multiply कर रहा है, और रहे 10, 10 के बाद अगर, तो यह भी नहीं चल रहा है, तो यहाँ पर क्या चल रहा है, यहाँ पर देखे, जो है यह हमारा 5 है, और यह हमारा 6 है, 6 को अगर 2 से हम divide करें, तो कितना रहा है, यहाँ रहा है 3, यह 3 as it is रहेगा, और पहले वाला 5, 5 यहाँ पर add हो रहा है, तो यह बन गया 35, दूसरे वाले में देखे, यहाँ पर है 4, 8 into 4 है, 4 को अगर 2 से divide करें, तो यह आ रहा है हमारा 2, तो पहले 2 रहा है, 8 into 2 है यहाँ पर, तो यह 2 रहा है गया, और आगे वाले का 8 यहाँ पर, as it is रख देते हैं, और फिर आगे वाले में भी, देखे, इन दोनों में match हो गया है, यानि के, जो है 5 बन नमबर है, यानि तीसरा जो नमबर है, यहाँ पर भी यह match होना जरूर चाहिए, देखते हैं, यहाँ पर अगर करें, तो यह आगर 8 को अगर 2 से divide करें, तो आएगा 4, और, जो है हमारा 6, अब देखिए, जो 46 क्या option में है, अगर option में है, तो यह सही हो जाएगा, अगर option में नहीं है, तो यह भी pattern नहीं चल रहा है, कुछ और pattern हमको find करना होगा, तो यहाँ के option में है, तो यह भी बाला सही हो जाएगा, तो यहाँ से यह वाला सही है, चलें आगर बढ़ते हैं, अगरा कोश्चिन है हमारा, अगर बाला कोश्चिन है हमारा, आट पर देखिएगा, कि reasoning में जो है age का कोई problem आ रहा है, age related कोश्चिन आ रहा है, तब उसे आप सोचिएगा, कि यह एकदम आसान सा है, इसे देख के ही बतावनने वाला यह कोश्चिन है, क्योंकि reasoning में जब कोश्चिन आएगा, यह जब कोश्चिन आएगा यह का problem, कर पाएंगे, अगर देखा जाए कि एक math का कोश्चिन, एक reasoning का कोश्चिन, फिर एक jay का कोश्चिन, तब आप find नहीं कर पाएंगे, तो अगर ऐसे कोश्चिन पूछा जाए, कि दोनों का range, जो है अरुन, एन इस्टू हमारा दीपक, इन दोनों का ratio है, हमारा 4 इस्टू, 23 एज का, अब जो है, after 26 years, after 6 years, 6 साल के बाद, अरुन एज कितना हो रहा है, 26, अरुन का एज हो रहा है, 26, एदे आदे, 6 साल के बाद, अरुन का एज हो रहा है, अगर, तो अब present में, अरुन का एज कितना होना चाहिए, present में उसका एज होना चाहिए, 20, क्योंकि यह वाला है, 6 साल के बाद, तो इसके 6 साल के बाद, यह हो रहा है, 26, यह वाला तो option में, यहां पे दिया गया है, यानि अब present में, उसका अरुन का एज कितना है, present में जो अरुन का age है वो है हमारा 20 अब जो है हमको यहाँ से पता है कि जो है अरुन का और एका जो ratio है यह हमारा 4 to 3 अब इस ratio में ऐसा क्या अगर एक बार चेक कर लीजिएगा question जब भी आएगा तो इस ratio में ऐसा क्या multiple कर दे जो अरुन का age जो है 25 बन जाए तो यहाँ पर हम 5 को multiply कर दें तो अरुन का age हमारा 20 बन जाता है और जो है हमारा दीपक का age बन जाएगा यह हो जाएगा 15 तो कितना आसा है बहुत आप question को देखिएगा सिर्फ यहाँ से यहाँ पर घटाएंगे हम घटा के 20 हो जाएगा तो हमको अरुन का age पता चलगा अरुन का present age कितना है 20 है तो यहाँ पर ratio में या सक्या multiply कर दे जिससे अरुन का age 20 बन जाता है अगर 5 को multiply कर दे तो अरुन का age 20 20 बन जाता है अब जो है अरुन का age 20 बन जाता है एगला कुछन हे हमारा, इफ इन इस सेटन कोड, रामायना इस रिटेन एस PYKY WY LY दिन महावारत इस रिटेन अंदर कोड अफ। जो है अगर रामायन को अगर लिखा जाए, PY के जो जो कोड है, इस कोड में अगर इसको लिखा जाए, तो जो है महावारत को किस कोड में लिखा जाएगा यह जो alphabet है alphabet का आपको याद करना है पर रहे यह master है एकदम एकदम से master है आपको alphabet reasoning अगर आप तयारी कर रहे हैं तो आपको alphabet सारे आपको याद करना होगा है कौन से वाला कितने position में है क्या के चल रहा है 2 के बाद यह आ रहा है तो यहाँ पे बही जो है पीशे चल रहा है तिर आगे देखते हैं के के बाद हमआथ WOW हम तीन को हमने चेक कर लिए हैं हम देख रहे हैं कि जो है श्रीश जो है पीछे दो-दो करके पीछे चल रहा है तो यानि कि यहाँ पे भी दो-दो करके पीछे जाएगा तो पहले वाले जो option होगा यहाँ पे आप जब भी कोई बड़ा digit आ जाए examiner क्या करता है आपको जो है time ना लगे इसलिए आपको सिर्फ जो है पहले सब सब पहले जो आपको कम करना होगा वो पहला alphabet को चेक करना होगा और आकरी alphabet को चेक करना होगा पहले alphabet होना चाहिए क्या होना चाहिए इसके 2- m, m के 2 अगर कम करे तो आता है हमारा m के पहले आता है i, j हमारा आता है j के पहले आता है हमारा k यानि यहां प्हेले की होगा तो तीनों में हमारा केश है तो यह वाला अक्षिन सभी सब्सक्राखा लेकिन यहां से तियेलियनियमेयल हमारा सी प्हेंचल कस नहीं होगा एक्जाम में आप इनले प्रोसेस को भी फॉॉ किजिए इसे बहुत को इसे लуш की सारी कि सारे डिजिट अलग है सारे अलफावेट अलग है इसलिए मैंने पहले और आखरी को चिक करूंगा तो बाकी सारे तो कुर्षिन जो रहेगा तो वो तो सही automatically सही होना ही चाहिए अगर सही नहीं हो रहा है वो तो जो है वो exam ही जो है वो कुर्षिन ही गलत रहेगा तो हम पीछे बाले में यह है यह हमारा यहाँ पर कितना आ रहा था यह हमारा आ रहा था Y तो यानि जो आखरी डिजिट होना चाहिए वो हमारा Y होना चाहिए और यह दोनों भी automatically जो है race से खतम हो चुके है यानि eliminate हो चुके है तो यहाँ से obviously जो है डिवाल आफ्टन सही होगा ही होगा तो आप जो है eliminate process को भी follow जरूर कीजिएगा चले आगे देखते है अगला कुशन है हमारा फूच अब the following diagram रिप्रेजन लाइन फॉक्स एन कार्निफोरास इन में से जो है लाइन फॉक्स और करनिफोरास तो कौन से जो है diagram जो है represent कर रहा है when diagram एक बहुत important यह है आपका जितना भी आपका knowledge है इस knowledge के उपर base करके question रहता है जो हमारा करनिफोरास रहता है वो जो होता है यह जो हमारा करनिफोरास है यानि यह जो है सब कुछ खाता है यह करनिफोरास है उसमें से हमारा live पड़ता है और हमारा इसमें fox भी पड़ता है क्योंकि fox एक करनिफोरास है यान भी एक करनिफोरास है तो अगर ऐसे करके अगर कोई आपको diagram दिख रहा है तो वो diagram सही होगा तो कौन से डागरम हे तो दीख रहा है । वो दिख रहा है यानि पर सही होगिए चले आगे देखते हैं अगला हुआ है हमारा in the figure how many pins are blue यह जो figure है इस figure में जो है कितने pin blue है यहाँ पे देखे पहले वाला जो triangle है वो black है यह जो हमारा rectangle है यह हमारा pins है and यह जो हमारा blue है यहですね यह जो triangle है यह blue है तो यहाँ पे condition यह ऐसा question आये तो condition main है तो condition किया है how many pins तो पहले जो condition है वो हमारा पेंस पहले हमको देखना होगा पेंस कितना है ठीक है इतने में जितना है सारे पेंस है और उन पेंस में से और कितना blue है तो यह हमारा blue का जो है यह circle हमारा blue है तो यहां से कौनसा कौनसा आएगा ए्स 16 नहीं आएगा क्योंगि यहां पर बोला गाया हमैनी इन पर पियांदर नहीं पर था है यहां पर 19 और 4 जो घंपिन के अंदर पर रहा है और यह पिन जो यह blue भी है तो यहां पर होगा और यहां पर हम को फॉइंट करना होगा टूरल हमारा होगा 19 प्लस फॉर यानि 23 तो 23 जो Kind ale वो है इस फिगर में जो ह्ए-स भैंटि-3 प्ऋंटि-री पेशन hazard तो यहांसा जो है सी वहला अप्षेन साहिए हो-जाता है